इस वक्त दूसरी बड़ी खबर आ रही है उत्तरकाशी से उत्तरकाशी में नौवे दिन रस्क्यू अपरेशन जारी है और एक तालिस मजदूरों को बचाने के लिए ऑपरेशन लगातार जारी है कई बचाव और राहत एजन्सियां जो हैं वो इस रस्क्यू अपरेशन में लगातार जुरी हुई हैं सेना और बी आरो रस्क्यू अपरेशन में शामिल हैं पाइपों के जरिये मजदूरों को अक्सीजन पहुचाई जा रही है खाना पहुचाया जा रहा है जैसे जैसे एक पल निकल रहा है वैसे वैसे मजदूर वहां पर सुरक्षित हैं जिन्दा है उसकी जो उमीद है वो कम होती जा रही है सुरंग में ड्रिलिंग का काम इस वक्त तेजी से चल रहा है यह लगातार जो आप तस्वीरे उत्तरकाशी से सीधा देख रहे हैं कि किस तरीके से एक निर्माना धीन जो टनल थी उसके धसने की वज़े से 41 मजदूरों की जिन्दगी उसमें फस गई है और अब उन्हें निकालने के लिए लगातार रेस्क्यू अपरेशन जारी है और इस वक्त हमारे समवादाता अधीर यादा हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं अधीर इस वक्त क्या अपडेट है क्योंकि ये भी कहा जा रहा था कि दो मजदूरों की हालत जो है वो गंभीर है क्या इस वक्त अपडेट है बिल्कुल आपको बता दूं कि इस रेस्क्यू अपरेशन को आज नवादिन है और नौ दिन हो गए हैं जो 41 मजदूर हैं वो ट जा रहा है उदर से पहले जब देखा गया था अमरीकान आगर मसीन ती उससे डिल करा जा रहा था तो घुफा में जो एक आवाद सी हुई ती और इसा कम जा रहा है तो चैनल में इस वज़े से उस मसीन तो जो है रोग दिया गया था अब दूसरे प्नानों पर भी काम करा जा रहा है कि रैस्की को कैसे तरीके से इन जो फस्ते हैं उनको निकाला जाए तरिया बात करें और अंदर फस्ते में मजदूरों की तो उनमें से सभी के सब साथ जो है बाते हो रही है सरकार उनको बाते कर रहे है वहां पर जूब दे रही है और अब इस वक्त जद्धोजहाद पूरी की जा रही है